आईए दोस्तों आपका एक नजर क्रिश्ट चनल में स्वागत है देखिए आज हम आपको पहाड दखाते हम आज बहुत दूर गए हैं तो यहां से पहाड काफी उचाई में है लेकिन फिर भी दखाते हम आपको किस ढंक से यहां पर पहाड है और जगा बहुत अच्छी है औ और फिर आपको पहाड दहान भी बताएंगे दहान का मतलब यान किज चाउड जैसे बासमती चाउड होते हैं या परमल चाउड होते हैं ये जो है हमारे पहाडों में उगाए जाते हैं सूके खेतों के अंदर वोश्त द्द. दहान जो है उसमें लगता है पानी बीच में लेकिन ये पानी के बीज में नहीं लगता है, ये सुके में लगता है, तो हम उसको भी दखाएंगे आपको, पहले आपको हम पहाड दखाते हैं, तो देखिए और गाओं भी दखाते हैं, कितने सुंदर सुंदर गाओं है, ये देखिए, ये सामने जो है गाओं दिखा है, औ और यह उपर को पहाड, इस time यह पहाड बहुत दूर है, यह देखिए, यह पहाड जो है, काफी उचाई पे जो है, यह पहाड है, देखने में जो है यह, नजदीक लग रहे हैं, लेकिन यह नजदीक नहीं है, यह बहुत दूर है, और यह जो गाउं दिखाई दे रहा है, यह देखिए, यह भी जो है, बहुत दूर है, लेकिन हमने आपको नजदीक इसलिए यह दुखाया है, यह जूम करकर, इससे आगे जो है, यह देखिए खेत, और यह बान का जंगल, और एक गाउं ये है साथ में ये बड़े बड़े गाउं है यहां पर ये देखिए और ये आगे तक जो एक खेत बड़े बड़े दिखाई दे रहे हैं ये ये देखिए इदर तक बहुत पहाड दिखाई दे रहे हैं ये आगे पहाड ये बहुत दूर है इतना ही हम आपको इसको नजीक दखा सकते हैं, कि ज्यादा भी नहीं दखा सकते हैं, यह देखी काफी उचाई पे जो है यह पहाड़ा है, और बहुत अच्छी जो है यह सिंद्री है, बादल भी आ रहे हैं, बादल दखाते हम आपको, यह देखी बादल, जहां इस टाइम हम है, यहां पे बारिश जो है मिंटो में आती है, थोड़े से बादल लाते हैं, और बारिश जो है एकदम आ जाती है, तो चली दोस्तों, अब हम आपको धान दखाते हैं, जो सुके में धान लगता है, फिर उसको जो है कूटते हैं, और धान को हमारे उखल क और मिशीन में भी इसको साप किया जाता है फिर इसको पकाते हैं और पकाने के बाद इसको इसको इसमें जो है पीच भी निकलती है जो पानी होता है इसमें तो इसको पीच कहते हैं हमारे फिर उसको जो है नमक से या गूड मलाकर जो इसको पीते हैं तो चली दोस्तों देखि यह है वह असली दान यह जो है सुके में लगता है यह देखिए यह सुके में लगता है यह लाल लंका होता है अंदर से यह लाल लंका होता है अंदर से और बहार भी जो है यह हर किसम का होता है यह लाल भी है इसमें स्पेद भी है लेकिन अंदर से इसको आपयों सूके में बिजाई करते हैं इस टाइम येस्टू निये रखा है यह सूखने के लिए रखा है आप जब यह सूखेगा फिर इसको जो है मशीन में यह किया जाएगा त्यार तो थैंक्यू दोस्तों बने रही आप हमारे चैनल के साथ देखते हैं चैनल को सुस्क्राइब करें और लाइक भी करें और आगे शेयर करें धन्यवाद